अब आप लोग आज आपका जो सब्सक्राइब लाई था अमेरिका बाद की वासने आपको फटकार रहा है यहां तक कि युनाइटेड अरब और साओधी अरब जैसे लोग आपका साथ देने को तैयार नहीं खड़ें वो पर लिए तिर चाइना को चोड़के कोई आपके साथ पर दिखा रहा है पूरी दुनिया देख रही है पाक आधिवर्ट कश्मीर को आपने किस खालत में पहुंचा दिया है तर यह आंकड़े हैं जो पूरी दुनिया के सामने और देखिए आंकड़े लिखी जा चुकी है सब्सक्राइब लिखने देखर की अधियर ख्राइबब। जाता है उसे आप क्याते हैं कि और अधिया मिला तो तारिक फटे रखिए ना सर सब की बात सुने की रिवायत नहीं है दो सौ मिलियर तारिक फटे के पास है यह चुप कर ले सर यह मस्जित नहीं है आप खामश हो जाएं थोड़ी देर जहां इस यह ऐसा मुल्क है जहां अगर आपकिसी आपकिसी गिरजा घर में पैदा हुए थे हैं जी बिल्कुल आपकिसी गिरजा घर में पैदा हुए हैं लोगों को यही संदेश जाता है कि मुद्धा को भी हो बात आगे बढ़ जाईए जरा सुन लीजे दूसरों की बात भी जी तारिक पता साथ देखे इनका प्राब्लम नहीं है इन विचारे लोगों को माफ कर दीजिए for they know not what they say बाइबल में बड़ा श्रेली कहा है क्योंकि यहां को पढ़ता नहीं है सर चुप कर जाईए अब आज पाकिस्तान के खिलाब खड़े होके बोल रहे हैं शर्म नहीं हाती है इनको यही नहीं पता कश्वीर पे बात शुरू करें ना तारिक फते अरे कश्वीर बात करें बड़ी बात करें जरा सर यह गवाल मंडी नहीं है यह कोई दंगा का इलाका नहीं है आप अपने घर के ड्राइंग रूम में नहीं बैठे यह टेलेविजिन है एयर टाइम है जल्दी से बात हिंदुस्तान के एक एहम चैनल के एयर टाइम को जाया कर रहे हैं हुआ उसके वक्त को जाया कर रहे हैं आप खामोश होंगे या मूँ बंद करने के लिए जानल अरोरा को भीजिए पाकिस्तान के पैरों के लीचे से किसा क्यों इस वक्त नजर आ रही है इसी वज़े आप को भुमाने की कोशच कर रहे हैं सर लेकिन ये बात खत्म यहां नहीं होगी जरा फुनने का माता रखे स्कूनिये जरा तारिक पते की बात को तारिक पते साहबाब आप पूरी कीजिए यहां पर इनका जरा माइक बंद कर दें ताके मैं बोल सकूं ने कि प्रॉब्लम पाकि हिंद पे रहने वाला होता ही हिंदुस्तानी हैं रावी पे पैदा होने वाला आद्मी नौन हिंदुस्तानी हो इनी सकता इंड़ ये उस बात पे फखर करते हैं। यहां पर मुदी ने खड़े हो के जंडा ले रहा है वो मेरे शाह जहां का बनाया हुआ लाल कला है अरे आप लोगों के लिए भी नहीं तारीख का पता सर एक काम कर लीजिये यहां के अप्धी तारीख कर ली आप के आप लाज़ा आप यूपी ट्रेंड इंडिया का खात्मा कर देता तो बस ठीक ठाक हो जाता। आप जैसे का मतलब हिंडू है ना हिंडुों के केस बोल रहे है आप हिंडु होसे आप हिंडु कोकृत माहिए — मैं नै मैं हूं हिंदु नहीं यह नाम बदले ना तारीख फते Πैक क्यों नाम बदलू को नाम बदलो अरे भाई है ये सन्स्क्रिट का बखुए जा है तारिक पीरजादा साथ मुसल्मानों के प्रिकेदर बनने का हak का आपने किस को दे दिया यहाँ पर भाईज जो है वो बलूचस्तान के मारे किस्तान करें तो आपने यहां शहीद का दरजा देता है शर्म क्या पाकिस्तान को बिल्कुल नहीं आती तारिक पिर्जादा अरे ज़रा गोर से गोर से अगर गोर से अगर जिया बेयान पड़ें उसने क्या कहा है कि मुसल्मानों की जिन्दगी आपने हराम करकी है भारत के अंदर यह कि मुसल्मानों के ठेकदारमत बड़िये यह जिम्मेदारी आपके नहीं है हम् Hee उनके जर्टमार फर्मा लीजे आप तो इस्लामिक बिदर हुट के नाम पे बने मुस्लिम नहीं है क्या था कि जब आपने बंदे मातरम इसे आपने आगी रखा रहा है उसका अरे आप हमारे कश्मीर में तो आप रिलिगत कलर दे जाते हैं कि वह हिंदू और मुस्ल्मानों का कश्मीर है अरे आपके बल्गित विल्गितान ने आपको गर्दन से पकड़ लिया है अजादी की तेरिक शूर मचाईए तारिक फते जी तो मुस्लिम है वो बोल रहे हैं और हकीकर उन्हें तारीक की नहांता काई है तो मैं अलामा इक्बाल काई है आपको तारीक का शेर मता देना चाहिए वह हुए हमारे बाइए आप शुक्र मनाएं बाकी अभी तर्णक है नामों निशाव हमारा कुछ बात है कि हस्ती मिठती नहीं हमारी सद्दियों रहा है अठी ग्रेबाव के नहीं है अगह शुक्र मे г-कार जाव दाहिए नहीं हमिए ऊचका बाइडर मता इस डामेरे की तरफे नगल Architects मॐस्तार कर रहा है आपको पता है इता है अच्छा आज ये क्या चुटकुले आप लेकर आप आज आज इस आज़रा के मौके पर जश्मे कुछ चुटकुले सुनाने के लिए आप सोच करा है आज इसलावबाद में सिखों ने खड़े होगे आपके खिलाव तकरीरे की हैं जी पीर रादा हम सब इसलावबाद इस तरीके से यूएन के बाहर बलूज लोग पहुंच रहे हैं महापर अब आप जब आप समय ने सिखों को पता लग गया है कि हिंदू ने धोका दिया है और आप यहाँ पर बार बार एक ऐसा रागल आपने की कोशिश कर रहे हैं जिसके सुरब पूरी तरी तरीके से आपके बसके रहे हैं तरगाने यह उननीसो और तालीस और उन्चास की अक्वाम मुताहिदा की करारदादे हैं जो कि आपका वजीर आप नहरू लेकर गया था उसकी कबर को भाई हटाओ ना फोट तारिक फिर्जाब उसापने कराई के वादे हैं एक तरफ किस त तस्वीरे गवा हैं पाकिस्तान के जूट की यह तीन तस्वीरे पाकिस्तान को बेनकाब कर रही हैं पूरी दुनिया के सामने क्योंकि चाहे बलोचिस्तान के लोग हो चाहे पाकिस्तान अधिकलत कश्मीर के लोग हो चाहे MQM की तरफ से जो प्रदर्शन किया जा रहा है त वो मक्मुजा किश्मीरियों के नाम किया हुआ है आपको तो दिन नहीं पता 14 अगस तो कोई दिन ही नहीं था 15 अगस को पाकिसान की अजादी हुई ये इतनी डफर कौम है इसको आपने जाँ में अजादी नहीं पता अरे कभी तारीख को पढ़ो तारीख को पढ़ो पढ़ने के लिए जबानाना किये दोनों मुलकों ने अजाद होना था हमने 14 को मतखिब किया आपने 15 को आपको तो ये एक बेकार किसम का मखुश चेड़ रहे हो अरे बात करो जहां से आयो आपने 5000 को खून बहा दिया है महमद बिन कासिम और मेमूद जजनुवी की आउलाद पिछले सकतर साब ने एक लाद किसमीरी आपकी संगीरों के शिकार हो चुके हैं हम आपसे एक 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 हम का बतला लेंगे बचेंगे नहीं आप लो आप क्या बच जा लेंगे नहीं और ये कराये के जो आदमी आप ले आते हैं तारिक बड़ेंगे तो तुम आपने खांदान बेंट होगे इस तरह के क्राये के लोगे लाए बड़े बड़े अच्छे लोग माजूद है तारिक बड़ेंगे जो सच बोल रहा है जो आप से आले किराये रखता है उसे आप किराये का केकर इस तरीके से बच नहीं सकते हैं सर ये सच है तश्वियों लगे पूरा बुट